ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं, विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम अल्प आयु का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि अल्प आयु का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अल्प आयु का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, अल्प आयु का विलोम शब्द दीर्घ आयु या चिरायु होता है। अल्प आयु का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, जो इंसान कम उम्र के अंदर ही मर जाता है या जिसकी उम्र कम होती है, उसके लिए अल्प आयु शब्द का प्रयोग किया जाता है। यह निर्धारित करना बहुत ही कठिन है कि कौन सा इंसान अल्प आयु का होगा और कौन सा चिरायु होगा। वैसे वह इंसान बिरला ही होता है जो कि अल्प आयु को चाहता है। हर इंसान की इच्छा होती है कि वह पूरी उम्र लेकर मरे, वह पूरी सौ साल तक जिए, लेकिन असल में आजकल हर किसी की उम्र सौ साल तक की नहीं होती है। खाने पीने की चीज इतनी जहरीली हो चुकी है कि इंसान साठ साल की उम्र से अधिक जी ही नहीं सकता। दीर्घ आयु या चिरायु का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, चिरायु का मतलब होता है जो लंबे समय तक जीता है, उसके लिए चिरायु शब्द का प्रयोग किया जाता है। आज हर इंसान चिरायु होना चाहता है। अगर आपके दादा दादी अभी जीवित हैं तो कहा जा सकता है कि उनकी उम्र अभी चिरायु या दीर्घ आयु की है। वहीं पर अगर आप भी लंबे समय तक जीवित रहने वाले हैं तो आप भी दीर्घ आयु या चिरायु है। मगर इस बारे में पता नहीं चलता कि कौन कितने वर्षों तक जीवित रहने वाला है। इस तरह से अल्प आयु का विलोम शब्द दीर्घायु होता है या चिरायु होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।